संत महात्माओं परम प्यार से बोलिए Dhan Nirankar ji, बोलिए सतगुरु Mata sudiksha सबिंदर हरदेव सिंह जी महाराज की जय। आओ संत महात्माओं, बड़ी कृपा दातार की, बड़ी कृपा है आपकी संत महात्माओं, जो आपका आशीर्वाद भरपूर मिल रहा है संत महात्माओं को। तो कृपा करो ज़्यादा से ज़्यादा आप जी की याद में ज़्यादा से ज़्यादा संत महात्माओं की सेवा करनी आ जाए, ज़्यादा से ज़्यादा सिमरन करना आ जाए। तो आओ संत महात्माओं की एक बार बाबा अवतार सिंह जी महाराज के ज़माने की एक दास को विचार, एक बात याद आ रही है। आओ संत महात्माओं, गर्मी का समय था, कुछ वहीं के सामाजिक व्यक्ति जो कि गलतफहमी का शिकार थे, आन करके वो गालियाँ देना शुरू कर देते हैं। बाबा अवतार सिंह जी महाराज छत पर थे, वो अपने शिष्यों के साथ बैठे हुए थे, संतों के साथ, और वह जोर जोर से गालियाँ दे रहे थे। जब काफ़ी समय संत महात्माओं गालियाँ देते हुए हो गया, जब थक गए तो सतगुरु ने सेवादार के जवानों को भेजा और दो तीन जवानों को भेज करके ठंडा शरबत बनवा करके भेजा और उन्हें शरबत पीने के लिए गिलास दिए गए, उन्हें शरबत पिलाया गया। आओ संत महात्माओं, शरबत पिलाया गया, शरबत पी करके वो शांत हुए और शांत हो करके कहने लगे, ये शरबत किसने भेजा है? आओ संत महात्माओं, उन्होंने कहा जिसे आप गालियां दे रहे हो उन्होंने ही आपके लिए शरबत दिया है। तो संत महात्माओं, ये किरदार होता है संत महात्माओं का, इस तरीके का रोल होता है सतगुरु का। आओ प्यारी साध संगत जी, सतगुरु हमें यही सिखा रहे हैं, हमें सबके साथ प्रेम का बर्ताव करना है, चाहे वो व्यक्ति हमारे साथ किस प्रकार का बर्ताव कर रहा है, ये वो उसकी दृष्टि है, लेकिन संत की दृष्टि कैसी होनी चाहिए। आओ संत महात्माओं, एक बार एक साधु गंगा में स्नान कर रहे थे, अचानक उनकी नज़र एक बहते हुए बिच्छू पर पड़ी। आओ संत महात्माओं, उन्होंने उसे निकालने का प्रयास किया। काफ़ी प्रयास करने के बाद भी जब उन्होंने बिच्छू को छूते थे तभी वो डंक मार देता था। कई बार उन्होंने प्रयास करा, प्यारी साध संगत जी, कई बार उसने बिच्छू ने डंक मार दिया। एक बार साधु ने प्रयास करके उस बिच्छू को बाहर निकाल दिया। ये खड़ा हुआ पास का व्यक्ति सब कुछ देख रहा था, कह रहा था, संत महात्मा आप जानते हो बिच्छू तो डंक मारेगा, फिर भी आप इसे बार बार निकाल रहे हो, आप तो संत हो, फिर भी अज्ञानता का काम कर रहे हो। आओ प्यारी साध संगत जी, वो कहते हैं ठीक कहा आपने। आओ संत महात्माओं, ये तो बिच्छू है, जब बिच्छू प्यारी साध संगत जी ये जंतु होते हुए अपना कर्म नहीं छोड़ सकता, तो मैं संत होते हुए अपना कर्म कैसे छोड़ सकता हूँ। आओ संत महात्माओं, उन्होंने कहा ये बिच्छू है, जंतु है, इसे नहीं पता क्या अच्छा है क्या बुरा, इसका स्वभाव है काटना। आओ संत महात्माओं, यदि कहते हैं ना फूल नहीं बन सकते तो कांटे बनकर मत चुभना, भला किसी का कर ना सके तो बुरा किसी का मत करना। आओ संत महात्माओं, मैं तो संत हूँ, जब मैं संत हूँ, ये जीव होकर के नहीं छोड़ सकता तो मैं अपना स्वभाव कैसे छोड़ सकता हूँ। आओ संत महात्माओं, ऐसे स्वभाव संत महात्माओं के होते चले जाते हैं तो ये सदगुरु कृपा करता है। आओ प्यारी साध संगत जी, ये जो करुणा है, ये जो दया की भावना है, ये जो सत्य है, ये जो प्रेम है, ये किसी मार्केट से नहीं खरीदा जाता है। जैसे जैसे संत महात्माओं हम सिमरण करते हैं, निरंकार में ध्यान करते हैं, अपने आप को इसमें खो देते हैं, डुबो देते हैं, तो हमारी चेतनता के साथ एक कनेक्शन जुड़ जाता है। आओ संत महात्माओं, एक छोटा सा उदाहरण है। आपके सभी के घर लाइट होती है, बल्ब होता है। प्यारी साध संगत जी, वो बल्ब होता है, जब तक जब तक वो बल्ब होता है प्यारी साध संगत जी, जब तक वो कनेक्ट नहीं होता किसी वस्तु से, यानी वो जो हॉर्स पावर से लाइट आ रही है, जब तक उसमें वो नहीं जोड़ा जाता, वो बल्ब प्रकाशित नहीं होता है संत महात्माओं। जैसे ही उसमें वो जोड़ दिया जाता है संत महात्माओं, उसमें प्लग लगा दिया जाता है, फिर ऑन कर दिया जाता है, तो वो प्रकाश देने लगता है। आओ संत महात्माओं, जिस दिन हम अपने आप को समर्पित कर देते हैं निरंकार के चरणों में, उस दिन हम प्रेम का स्रोत बन जाते हैं। फिर कहना शुरू कर देते हैं, पायो जी मैंने नाम रतन धन पायो, वस्तु दी अमोलक गुरु ने, कर कृपा अपनायो, पायो जी मैंने नाम रतन धन पायो। उधर कबीरदास जी कहने लगते हैं, हम ना मरे मरे संसारा, हमको मिले जियावन हारा। आओ संत महात्माओं, कहते हैं अब मैंने अपना असली रूप जान लिया, अब मैं तो परमात्मा का रूप हूँ, शुभ रूप हूँ, परमात्मा कभी समाप्त नहीं होने वाला, इसलिए मैं भी कभी समाप्त नहीं होने वाला। आओ संत महात्माओं, जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि, ऐसा नजरिया सतगुरु की कृपा से जब संत महात्मा को प्राप्त हो जाता है तो फिर द्वैत की भावना खत्म हो जाती है, फिर द्वेष की भावना दूर चली जाती है। जब प्रेम बस जाता है तो प्रत्येक जगह प्रेम ही प्रेम नजर आता है। आओ प्यारी साध संगत जी, जहाँ सच्चिदानंद होता है, सच्चा आनंद होता है, और हम जब अपना रिश्ता उसके साथ जोड़ लेते हैं तो फिर वहाँ दुख का कोई कारण नहीं होता। दुख कहाँ होता है? दुख मोह में होता है, दुख लोभ में होता है, दुख अहंकार में होता है, दुख मान में होता है। आओ संत महात्माओं, जिस मानव में मान नहीं है उस मानव का मान है तू।
आओ संत महात्मा अवतार वाणी में शहंशाह अवतार सिंह जी महाराज फरमा रहे, जिसने अपने अहंकार को त्याग दिया, मान को त्याग दिया, हे परमपिता परमात्मा, उसका मान तो तू स्वयं बन जाता है, उसकी पहचान तो तू स्वयं करा देता है, उस पर कृपा तो तू स्वयं कर देता है। तो आओ संत महात्मा, बोलने में बहुत सारी गलती हुई होंगी, कोई अशब्द निकले तो अपना भाई बंधु जान करके क्षमा करेंगे, कोई अच्छी बात लगे तो सदगुरु का समझ करके अपने जीवन में धारण करेंगे। परम प्यार से कहिए Dhan Nirankar ji.